हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं बहुत ही सुंदर सा केबल वाला डिज़ाइन लेके आई हूँ। देखिएगा फ्रेंड्स, ये पैटर्न हमारा इस तरह दिखाई देता है। बहुत ही प्यारा सा पैटर्न है। इस पैटर्न को बनाना भी बहुत आसान है। पाँच फंदों में हमारी केबल बनती है। बीच में हमने दो फंदे उल्टे बुने हैं, दो डिज़ाइन के बीच में गैप देने के लिए। पाँच फंदे हमारे ये और दो फंदे हमारे उल्टे, सात फंदों में ये डिज़ाइन हमारा बनता है। इस पैटर्न को आप बच्चों के स्वेटर में, कार्डिगन में, कोटी में, जैकेट में, Gents Sweater में, कैप में, कहीं भी डालिएगा फ्रेंड्स, बनके बहुत सुंदर दिखाई देता है। सिर्फ चार लाइनों में बनने वाला ये हमारा डिज़ाइन है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज हम इस केबल वाले पैटर्न को बनाते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं ट्यूटोरियल। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमें सेवन के मल्टीपल प्लस टू करके फंदे लेने होंगे। तो यहाँ पे मैंने ट्वेंटी थ्री फंदे लिए हुए हैं। सबसे पहले आप सात फंदे ले लीजिएगा, फिर से सात, फिर से सात करते करते और लास्ट में दो फंदे हम एक्स्ट्रा लेंगे। तो यहाँ सिलाई पे मेरे तेईस फंदे हैं। तो फ्रेंड्स, ये पैटर्न हमारा चार लाइन का है और सीधी तरफ से शुरू होगा। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं डिज़ाइन के फर्स्ट रो सीधी साइड। सबसे पहले एच के फंदे को हम नेट वाइज स्लिप करेंगे। अब यहाँ से सात फंदों में हम डिज़ाइन बनाएंगे। तो देखिएगा फ्रेंड्स, सबसे पहले हम दो फंदों को ट्विस्ट करेंगे, आगे वाले फंदे को पीछे लाएंगे और पीछे वाले फंदे को हमने आगे लाना है। पीछे की तरफ से दूसरे वाले फंदे में हम सिलाई को डालेंगे इस तरीके से, और आगे वाले फंदे को निकाल के लेफ्ट हैंड के नीडल पे ऐसे ले लेंगे। उसके बाद इस फंदे को भी लेफ्ट हैंड के नीडल पे ले लेंगे। अब ये दोनों फंदे हमारे ट्विस्ट हो गए हैं। अब दोनों फंदों को हम सीधा बुन लेंगे। आगे हमने तीन फंदे सीधे बुनने हैं, एक, दो, तीन। अब यहाँ पे हमारे पांच फंदे हो गए हैं। धागा अपनी तरफ लाएंगे और दो फंदे हम उल्टे बुनेंगे। अब ये दो फंदे हमने हर बार उल्टे बुनने हैं। यहाँ पे हमारा कोई चेंज नहीं होगा, जो भी चेंज होगा हमारे पांच फंदों में होगा। एच के फंदे को छोड़ के यही सात फंदे पूरी रो में रिपीट करेंगे। सबसे पहले दो फंदों को ट्विस्ट करेंगे, फिर तीन फंदे सीधे बुनेंगे, फिर दो फंदे उल्टे बुनेंगे। और फिर से देखिएगा फ्रेंड्स, धागा पीछे करेंगे। अब यहाँ सात फंदों में हम डिजाइन बनाएंगे। शुरू के जो पांच फंदे हैं, सबसे पहले दो फंदों को हम ट्विस्ट करेंगे, आगे वाले फंदे को हमने पीछे लाना है और पीछे वाले फंदे को हम आगे लाएंगे। अब हम पीछे की तरफ से दूसरे वाले फंदे में सिलाई को ऐसे डालेंगे और आगे वाले फंदे को निकाल के लेफ्ट हैंड की नीडल पे ऐसे ले लेंगे। उसके बाद इस फंदे को भी लेफ्ट हैंड के नीडल पे ले लेंगे। अब ये दोनों फंदे हमारे ट्विस्ट हो गए हैं। अब दोनों फंदों को हम एक एक करके सीधा बुन लेंगे। फिर तीन फंदे हम सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन। धागे को अपनी तरफ लाएंगे और दो फंदे हम उल्टे बुनेंगे। फिर से देखिएगा, धागा पीछे करेंगे। सबसे पहले दो फंदों को ट्विस्ट कर लेते हैं। पीछे की तरफ से दूसरे फंदे में हम सिलाई को ऐसे डालेंगे और आगे वाले फंदे को ऐसे निकाल के लेफ्ट हैंड के नीडल पे ले लेंगे। बाद में इस फंदे को भी लेफ्ट हैंड के नीडल पे ले लेंगे। अब ये दोनों फंदे हमारे ट्विस्ट हो गए हैं। अब दोनों फंदों को हम सीधा बुन लेंगे।
फिर तीन फंदे हम सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन। धागे को अपनी तरफ़ लाएँगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, धागा पीछे करके एच के फंदे को हम सीधा बुन लेंगे। यहाँ पे डिज़ाइन के फ़र्स्ट रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं बैक साइड में, ये हमारे डिज़ाइन की सेकंड रो है। सबसे पहले फंदे को पलवाई स्लिप करेंगे। अब यहाँ से सात फंदों में हम डिज़ाइन बना रहे हैं। जो दो फंदे इधर हमने उल्टे बुने थे, इधर दो फंदे हम सीधे बुनेंगे। धागा पीछे करके दो फंदे सीधे बुन लेंगे। धागे को अपनी तरफ़ लाएँगे। अभी हमारे डिज़ाइन के पाँच फंदे बचे हैं। दो फंदे उल्टे बुनेंगे। एक, दो। अब दो फंदों को हम ट्विस्ट करेंगे। आगे वाले फंदे को पीछे लाएँगे और पीछे वाले फंदे को हम आगे लाएँगे। धागा अपनी तरफ़ ही रहेगा। अब पीछे की तरफ़ से दूसरे फंदे में हम सिलाई को ऐसे डालेंगे और आगे वाले फंदे को निकाल के लेफ़्ट हैंड के निडल पे ऐसे ले लेंगे। उसके बाद इस फंदे को भी लेफ़्ट हैंड के निडल पे ले लेंगे। अब ये दोनों फंदे हमारे ट्विस्ट हो गए हैं। अब दोनों फंदों को हम उल्टा बुन लेंगे। फिर आगे का एक फंदा भी हम उल्टा बुन लेंगे। एच के फंदे को छोड़ के यही सात फंदे पूरी रो में रिपीट करेंगे। दो फंदे सीधे बुनेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर दो फंदों को ट्विस्ट करेंगे, फिर एक फंदा उल्टा बुनेंगे। और फिर से रिपीट करेंगे, धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो। ये दो फंदे हमने सीधे बुनने हैं, यहाँ पे हमारा कोई चेंज नहीं होगा। जो भी चेंज होगा इन पाँच फंदों में होगा। अब यहाँ पे पाँच फंदों में हम डिज़ाइन बनाएँगे, धागा अपनी तरफ़ लाएँगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे। अब दो फंदों को हमने ट्विस्ट करना है, धागा अपनी तरफ़ ही रहेगा। अब पीछे की तरफ़ से दूसरे वाले फंदे में हम सिलाई को डालेंगे और आगे वाले फंदे को निकाल के लेफ़्ट हैंड के निडल पे ऐसे ले लेंगे। बाद में इस फंदे को भी लेफ़्ट हैंड के निडल पे ले लेंगे। अब ये दोनों फंदे हमारे ट्विस्ट हो गए हैं। अब दोनों फंदों को हम उल्टा बुन लेंगे। फिर आगे का एक फंदा भी हम उल्टा बुनेंगे। धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे बुनेंगे, धागा अपनी तरफ़ लाएँगे। अब हम पाँच फंदों में डिज़ाइन बनाएँगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर दो फंदों को ट्विस्ट करेंगे, धागा अपनी तरफ़ ही रहेगा। पीछे की तरफ़ से दूसरे वाले फंदे में हम सिलाई को डालेंगे और आगे वाले फंदे को निकाल के लेफ़्ट हैंड के निडल पे ऐसे ले लेंगे। बाद में इस फंदे को भी लेफ़्ट हैंड के निडल पे ले लेंगे। अब ये दोनों फंदे हमारे ट्विस्ट हो गए हैं, दोनों फंदों को हम उल्टा बुन लेंगे। फिर एक और फंदा हम उल्टा बुनेंगे। लास्ट में हमारा एक फंदा बचा है, इस फंदे को भी हम उल्टा बुन लेंगे। यहाँ पे डिज़ाइन के सेकंड रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं फ्रंट साइड में, ये हमारे डिज़ाइन की थर्ड रो है। सबसे पहले एच के फंदे को नेट वाइज स्लिप करेंगे। शुरू के दो फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो। अब दो फंदों को हम ट्विस्ट करेंगे, आगे वाले फंदे को पीछे ले जाएँगे और पीछे वाले फंदे को हम आगे लाएँगे। पीछे की तरफ़ से दूसरे वाले फंदे में सिलाई को ऐसे डालेंगे और आगे वाले फंदे को निकाल के लेफ़्ट हैंड के निडल पे ले लेंगे। उसके बाद इस फंदे को भी लेफ़्ट हैंड के निडल पे ले लेंगे। अब दोनों फंदे हमारे ट्विस्ट हो गए हैं। अब दोनों फंदों को हम सीधा बुन लेंगे। फिर आगे का एक फंदा भी हम सीधा बुन लेंगे। अब यहाँ पे डिज़ाइन के हमारे पाँच फंदे हो गए हैं। धागा अपनी तरफ़ लाएँगे और दो फंदे हम उल्टे बुनेंगे। ये तो हमारे गैप के फंदे हैं। एच के फंदे को छोड़ के यहाँ तक एक डिज़ाइन बन के हमारा कंप्लीट हो गया है। दो फंदे हमने सीधे बुने, दो फंदों को ट्विस्ट किया, फिर एक फंदा सीधा बुना, फिर दो फंदे हमने उल्टे बुने हैं। यही सात फंदे पूरी रो में रिपीट करेंगे। फिर से देखिएगा, धागा पीछे करेंगे, पाँच फंदों में हम डिज़ाइन बनाएँगे, दो फंदे जो उल्टे बुनेंगे वो हमारे गैप के हैं। पाँच फंदों में से शुरू के दो फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो। अब दो फंदों को हमने ट्विस्ट करना है, आगे वाले फंदे को पीछे लाएँगे और पीछे वाले फंदे को हमने आगे लाना है। पीछे की तरफ़ से दूसरे फंदे में हम सिलाई को ऐसे डालेंगे और आगे वाले फंदे को निकाल के लेफ़्ट हैंड के निडल पे ले लेंगे। बाद में इस फंदे को भी लेफ़्ट हैंड के निडल पे ले लेंगे। अब ये दोनों फंदे हमारे ट्विस्ट हो गए हैं। अब दोनों फंदों को हम सीधा बुन लेंगे। उसके बाद एक और फंदा सीधा बुनेंगे। तो यहाँ पे हमारे पांच फंदे हो गए हैं। धागा अपनी तरफ़ लाएँगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे और फिर से देखिएगा, धागा पीछे करेंगे और पांच फंदों में हम डिज़ाइन बनाएँगे। शुरू के दो फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो। दो फंदों को ट्विस्ट करेंगे, पीछे की तरफ़ से दूसरे फंदे में हम सिलाई को डालेंगे और आगे वाले फंदे को निकाल के लेफ़्ट हैंड की निडल पे ले लेंगे। बाद में इस फंदे को भी लेफ़्ट हैंड के निडल पे ले लेंगे। अभी दोनों फंदे हमारे ट्विस्ट हो गए हैं, दोनों फंदों को हम सीधा बुन लेंगे। फिर एक और फंदा हम सीधा बुनेंगे। अब धागे को अपनी तरफ़ लाएँगे, दो फंदे हम उल्टे बुनेंगे जो कि हमारे गैप के हैं। धागा पीछे करेंगे और लास्ट के फंदे को हम सीधा बुन लेंगे। यहाँ पे डिज़ाइन की थर्ड रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं बैक साइड में। ये हमारे डिज़ाइन की फोर्थ रो है। पहले फंदों को पलवा स्लिप करेंगे, धागा पीछे करेंगे। यहाँ पे सात फंदों में हमारा डिज़ाइन बन रहा है। जो दो फंदे इधर हमने उल्टे बुने थे, इधर दो फंदे हम सीधे बुनेंगे, एक, दो। धागे को अपनी तरफ़ लाएँगे। अब डिज़ाइन के हमारे पांच फंदे बचे हैं। अब शुरू के दो फंदों को हम ट्विस्ट करेंगे, धागा अपनी तरफ़ ही रहेगा। पीछे की तरफ़ से दूसरे फंदे में हम सिलाई को डालेंगे और आगे वाले फंदे को निकाल के लेफ़्ट हैंड के निडल पे ऐसे ले लेंगे। उसके बाद इस फंदे को भी लेफ़्ट हैंड के निडल पे ले लेंगे। बाद में दोनों फंदों को हम उल्टा बुन लेंगे।
फिर आगे के तीन फंदे हम उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन। एच के फंदे को छोड़ के यहाँ तक एक डिज़ाइन हमारा कंप्लीट हो गया है। दो फंदे हमने सीधे बुने हैं, दो फंदों को ट्विस्ट किया है, उसके बाद तीन फंदे हमने उल्टे बुने हैं। अब फिर से देखिएगा, धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे बुनेंगे, धागे को अपनी तरफ़ लाएँगे। अब दो फंदों को हम ट्विस्ट करेंगे, पीछे की तरफ़ से दूसरे वाले फंदे में हम सिलाई को डालेंगे और आगे वाले फंदे को निकाल के लेफ़्ट हैंड के नीडल पे ले लेंगे। उसके बाद इस फंदे को भी लेफ़्ट हैंड के नीडल पे ले लेंगे। बाद में दोनों फंदों को हम उल्टा बुनेंगे। आगे के तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन। और फिर से देखिएगा, धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे बुनेंगे, धागे को अपनी तरफ़ लाएँगे। अब डिजाइन के हमारे पांच फंदे बचे हैं। अब दो फंदों को हम ट्विस्ट करेंगे, धागा अपनी तरफ़ ही रहेगा, पीछे की तरफ़ से दूसरे फंदे में हम सिलाई को डालेंगे और आगे वाले फंदे को निकाल के लेफ़्ट हैंड के नीडल पे ले लेंगे। उसके बाद इस फंदे को भी लेफ़्ट हैंड के नीडल पे ले लेंगे। अब ये दोनों फंदे हमारे ट्विस्ट हो गए हैं, दोनों फंदों को हम उल्टा बुनेंगे। आगे के तीन फंदे भी हम उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन, और लास्ट में एच के फंदे को भी हम उल्टा बुन लेंगे। यहाँ पे डिज़ाइन की फोर्थ रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। तो फ्रेंड्स, इसके साथ ही चार लाइन में डिज़ाइन भी बन के हमारा कंप्लीट हो गया है। आगे आपने इन्हीं चार लाइनों को बार बार दोहराना है। जब आप इन चार लाइनों को बार बार दोहराते जाएंगे तो डिज़ाइन बन के कुछ इस तरह दिखाई देगा। बहुत ही प्यारा, बहुत ही आसान सा पैटर्न है। देखिएगा फ्रेंड्स, ये हमारी फ्रंट साइड है और ये हमारी बैक साइड है। तो देखिएगा फ्रेंड्स, कितना आसान सा डिज़ाइन है। तो फ्रेंड्स, एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। उम्मीद करती हूँ आज का पैटर्न आपको पसंद आएगा। यदि आपको वीडियो पसंद आती तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।